नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, सबसे बड़ी खबर आ रही है शिक्षा विभाग की तरफ से कि 1200 शिक्षकों के भर्ती का शेड्यूल तीन के बाद इसका अपडेट देंगे। ये खबर पॉलिटिकल रिपोर्टर पटना छप के आ रही है, यानी कि दैनिक भास्कर के दैनिक भास्कर का न्यूज़पेपर में प्रकाशित किया गया है। साथ में ये भी अपडेट देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि समग्र शिक्षा अभियान ढाई लाख शिक्षकों का 1700 करोड़ से अधिक वेतन वृद्धि का एरियर बकाया नहीं हुआ भुगतान, इंतजार कर रहे हैं शिक्षक। सरकार ने राशि का किया है आवंटन, इसका भी अपडेट हम आपको देंगे। दोनों न्यूज़पेपर दैनिक भास्कर का है और दोनों ही पटना संस्करण में छापा हुआ है। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। उससे पहले आप लोगों को छठ पर्व का हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए तो शुरू करते हैं। देख सकते हैं कि राज्य के लगभग ढाई लाख से अधिक स्कूली शिक्षकों को नौ माह का वेतन वृद्धि के बकाया राशि 1200 करोड़ से अधिक का भुगतान नहीं हो सका है। अस्सी हजार वैसे शिक्षकों को भी एरियर बाकी है जो बाद में प्रशिक्षित हुए हैं, यानी सभी शिक्षकों का कुल एरियर 1700 करोड़ से अधिक बाकी है। शिक्षा विभाग ने 15 प्रतिशत की दर से वेतन वृद्धि का बकाया राशि भुगतान के लिए 13 सितंबर 2022 को राशि भी जारी किया था, लेकिन भुगतान नहीं हो सका है। पंचायत और नगर निकायों के माध्यम से नियोजित शिक्षकों के वेतन में 15 प्रतिशत की बढ़ोतरी का लाभ अप्रैल 2021 से दिया गया है। समग्र शिक्षा अभियान के तहत भुगतान होने वाले अधिकांश शिक्षकों को अप्रैल 2021 से दिसंबर 2021 तक नौ माह का बकाया राशि का भुगतान नहीं हो सका है। जीओबी यानी कि बिहार सरकार मद से भुगतान होने वाले पचास हजार शिक्षकों का वेतन वृद्धि का एरियर भुगतान हो चुका है। नियोजित शिक्षकों को 15 प्रतिशत वेतन वृद्धि के हिसाब से तीन से पैंतीस सौ हजार रुपये तक प्रति माह का लाभ मिला था। इस हिसाब से एक शिक्षक को 40 से पैंतालीस हजार रुपये का वेतन वृद्धि राशि का एरियर भुगतान होना है। लगभग अस्सी हजार ऐसे शिक्षक हैं जो बाद में प्रशिक्षित हुए हैं, उन्हें भुगतान होना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं सरकारी ने किया है आवंटन, सरकार ने किया है आवंटन। परिवर्तनकारी शिक्षक महासंघ के प्रदेश कार्यकारी संयोजक नवनीत कुमार ने बताया कि जीओबी मद से उन्हें नौ माह का एरियर यानी कि उनचालीस हजार छः सौ रुपये का भुगतान हो चुका है। टीईटी शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष अमित विक्रम ने बताया कि एरियर भुगतान के लिए सरकार ने 2140 करोड़ का राशि आवंटित किया है, लेकिन भुगतान नहीं हो सका है। सरकार भुगतान सुनिश्चित कराए। परिवर्तनकारी शिक्षक महासंघ के प्रदेश कार्यकारी संयोजक नवनीत कुमार ने बताया कि जीओ मद से उन्हें नौ माह का एरियर यानी कि उनचालीस हज़ार छः सौ रुपये का भुगतान हो चुका है। अब चलिए इस खबर को भी विस्तार से देखते हैं कि बारह सौ शिक्षकों की भर्ती का शेड्यूल तीन के बाद क्या है।
2011 में एसटीटी उत्तीर्ण होने के बाद बीएड पास करने वाले अभ्यर्थियों को छठे चरण के तहत नियुक्ति पत्र वितरण पर रोक मामले में 3 नवंबर को हाईकोर्ट का फैसला आना है, यानी कि 3 नवंबर को फैसला आएगा। फैसला आने के बाद शिक्षा विभाग पटना जिला परिषद के हाई स्कूलों में लगभग 1200 शिक्षकों की भर्ती का शेड्यूल जारी करेगा। छठे चरण के तहत यह शेड्यूल दिया जाना है। अब एकमात्र पटना जिला परिषद में ही बहाली प्रक्रिया शेष रह गई है। दरअसल छठे चरण के तहत यहां आवेदन लेने की प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी थी। यह वैकेंसी 2019 की है, इसलिए छठे चरण में के लिए आवेदन के लिए जो प्रावधान था उसे पूरा करने वाले अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकेंगे। पटना जिला परिषद की प्रक्रिया पूरी होने के साथ ही छठे चरण के तहत बत्तीस हज़ार सात सौ चौदह शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी। अभी तक छठे चरण में शिक्षक बहाली के लिए अट्ठाईस हज़ार से अधिक पद रिक्त रह गए हैं। छठा चरण की बहाली प्रक्रिया पूरी होने के बाद सातवें चरण के तहत उच्च और उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में वन पॉइंट बाईस लाख शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया शुरू होनी है। <coughs> छठे चरण में रिक्त रह गए सीट सातवें चरण में की बहाली में जुड़ जाएंगे। पिछले माह शिक्षा विभाग ने हाईकोर्ट के निर्देश के बाद 2011 में एसटीटी उत्तीर्ण होने के बाद बीएड पास करने वाले अभ्यर्थियों को छठे चरण के तहत नियुक्ति पत्र वितरण पर रोक लगाने संबंधी आदेश जारी किया था। तो एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। इस तरह का और भी कुछ अपडेट आएगा तो वो अपडेट से भी हम आपको रूबरू जरूर कराएंगे। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी ये आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसे वीडियो न्यूज पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।